दोस्तों आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं एक कंपोजिशन का डीलर tallyprime सॉफ्टवेयर से अपनी क्वार्टरली रिटर्न यानी कि CMP08 किस प्रकार से तैयार करता है। तो दोस्तों ये कंपोजिशन अकाउंटिंग की proper accounting tally prime software में कैसे मेंटेन होती है, ये हमारा पार्ट 3 वीडियो है। इससे पहले हम दो पार्ट ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। जो कि हमारा फर्स्ट पार्ट था उसमें हमने डिस्कस किया था भी एक composition dealer Tally Prime software में किस प्रकार से कंपनी क्रिएट करता है, किस प्रकार से जीएसटी टैक्स के लेजर क्रिएट करता है, किस प्रकार से वो एक रेगुलर डीलर से गुड्स को परचेज करता है तो परचेज वाउचर की एंट्री कैसे होती है, अगर वो Composition Dealer से गुड्स परचेज करता है तो उसकी एंट्री किस प्रकार से होती है। और जो सेकंड वीडियो था उसमें हमने सीखा था भी सेल के लेजर किस प्रकार से क्रिएट होते हैं और एक Composition Dealer अपने कस्टमर को सेल इनवॉइस किस प्रकार से इश्यू करके दे सकता है। और आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे CMP08 यानी कि जब कंपोजिशन का डीलर अपनी 3 मंथ के बाद में जो जीएसटी की रिटर्न गवर्नमेंट को अपलोड करनी होती है वो किस प्रकार से तैयार होती है tallyprime सॉफ्टवेयर में। तो दोस्तों ये सब कुछ आपको इस वीडियो में प्रैक्टिकली देखने को मिलने वाला है, तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि आपको आने वाले समय में इसी टाइप की इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहन सुथार और स्वागत है आप सभी दोस्तों का इस यूट्यूब चैनल पे। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम अभी तक जो ट्रांजैक्शन हमने इस tallyprime सॉफ्टवेयर में इस कंपनी में करी है उसको एक बार हम देख लेते हैं और उसके बाद हम चलते हैं जीएसटी रिटर्न की तरफ। तो टोटल ट्रांजैक्शन देखने के लिए हम डे बुक को ओपन कर लेंगे और F2 के साथ एक बार पूरा ईयर का डाटा ओपन कर लेंगे। तो आप देख रहे हो हमने इस ट्रांजैक्शन में 3 सेल के वाउचर हमने क्रिएट किए हैं और 2 ये हमारे पास परचेज के रिकॉर्ड है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं एक बार CMP08 के बारे में। तो इसकी जीएसटी रिटर्न किस प्रकार से क्रिएट होती है। तो सबसे पहले हम जाएंगे डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पर और उसके बाद में जीएसटी रिपोर्ट्स पर। तो जीएसटी रिपोर्ट्स पर हम जाएंगे तो हमें जीएसटी रिटर्न में ये दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जीएसटी CMP08 और GSTR4। तो हम CMP08 को एक बार ओपन करेंगे और सबसे पहले हम एक बार पीरियड चेंज कर लेंगे जिस मंथ की हमें रिटर्न तैयार करनी है। तो आप देख रहे हो अभी तक हमारे पास टोटल हमने 1915 रुपये की टैक्सेबल अमाउंट की सेल करी है और जिसका 1% अगर टैक्स की हम बात करें तो 19 रुपये और 15 पैसे इसका टैक्स की अमाउंट बनती है। अगर इसका डिवाइडेशन करें तो 9 रुपये 58 पैसे सेंटर का टैक्स है और 9 रुपये 58 पैसे इसका स्टेट का टैक्स है। तो दोस्तों अब एक बार हम इस सेल को वेरीफाई कर लेते हैं भी क्या हमारे पास रियल में सेल इतनी ही है। तो दोस्तों जब भी हम किसी भी टाइप की अगर हम रिटर्न तैयार करें, चाहे हम रेगुलर डीलर की कोई रिटर्न तैयार करें या फिर Composition Dealer की रिटर्न तैयार करें, तो हमारे पास जब हम जीएसटी रिटर्न के ऑप्शन पे आते हैं तो ये अनसर्टेन ट्रांजैक्शन जो हमारे पास होती है करेक्शन नीडेड, ये आपके पास जीरो होनी चाहिए।
अगर ये आपके पास जीरो है तो इसका मतलब आपकी रिटर्न प्रॉपर सही जा रही है। लेकिन फिर भी हम एक बार इस सेल को हमारे टोटल सेल के साथ इसको जरूर वेरीफाई करेंगे। तो 1915 रुपये की सेल है, तो इसको वेरीफाई किस तरीके से करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाके टोटल सेल के साथ। तो इसके लिए आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आ जाना है और इंटर प्रेस करेंगे और Alt F1 detail देखेंगे और उसके बाद आप जिस पीरियड की भी आप GST return तैयार कर रहे हो वो एक बार पीरियड आपके सामने जरूर ओपन होना चाहिए। तो अभी तक हमारे पास टोटल 3 ही ट्रांजैक्शन है, तो 1915 रुपये की ये टोटल हमारे पास सेल आ रही है। तो इसका मतलब ये टोटल सेल हमारे पास टैक्सेबल सेल हमने करी है। और जबकि GST return का जो फॉर्मेट होता है CMP08 का, उसको हम एक बार PDF पे देखें तो आप देख रहे हो ये हमारे पास है फॉर्म GST CMP08 का। तो दोस्तों CMP08 बिल्कुल सिंपल सा फॉर्मेट में, इसके अंदर आपको कुछ भी रेगुलर डीलर की तरह कोई B2B का डाटा तैयार नहीं करना होता, कोई B2C का डिटेल नहीं तैयार करना होता, कोई डॉक्यूमेंट समरी नहीं है, कोई HSN wise summary नहीं है। बिल्कुल आपको फर्स्ट कॉलम की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जरूरत पड़ती है, उसका नाम है outward supply including exempt supply, यानी कि आपने टोटल सेल कितनी कर दी 3 महीने के अंदर, वो टोटल वैल्यू आपको लिखनी होती है। और उसके बाद में आपका IGST tax कितना है, CGST tax कितना है या फिर SGST tax कितना है, तो वो टैक्स की वैल्यू आपको डालनी होती है। उसके अलावा inward supply attracting reverse charge including import of service, तो ये आपका कोई वैल्यू नहीं होता। अगर आपने कोई RCM कोई वगैरह कोई आपने दे रखा है, अगर उसकी टैक्स की लायबिलिटी अगर आपके बनती है तो वो डिटेल हमें यहाँ पर डालनी पड़ती है। उसके बाद में टोटल टैक्स पेबल आपका 1 और 2 पार्ट आपका ऐड हो जाएंगे तो टोटल टैक्स आपके पास आ जाएगा। उसके बाद में इंटरेस्ट पेबल if any, यानी कि अगर आपका कोई इंटरेस्ट बकाया पड़ा है कोई भी है तो आप यहाँ डाल सकते हो। Tax paid and tax and interest paid, यानी कि आपने अगर ऑलरेडी कोई पेड कर दिए तो उसकी डिटेल हम 5 नंबर कॉलम में डालते हैं। सिंपल है, कुछ भी इसके अलावा नहीं है। और लास्ट में आपके सिग्नेचर है। तो अब हमें ये जो रिकॉर्ड तैयार करना है ये किस तरीके से तैयार होगा, इसको हम टैली सॉफ्टवेयर में देखते हैं। वापस GST return पे चलते हैं। तो आप देख रहे हो 1915 रुपये की सेल आ गई। तो दोस्तों अब ये 1915 रुपये की टोटल टैक्सेबल सेल है, यानी कि हमने टोटल टैक्सेबल प्रोडक्ट ही हमने सेल किए हैं। अगर हमारे पास कोई टैक्स फ्री के प्रोडक्ट हो तो उसकी ट्रांजैक्शन अगर हम करते हैं तो क्या हमारे इस टैक्स के अमाउंट के ऊपर भी फर्क पड़ेगा। तो एक बार हम टैक्स फ्री की सेल को भी यहाँ पर पोस्ट करके देखते हैं। तो सबसे पहले हमें टैक्स फ्री के प्रोडक्ट हम परचेज कर लेते हैं। तो इसके लिए हम जाएंगे वाउचर पे जाएंगे और परचेज वाउचर है, एक बार हम 1 1 कर लेते हैं और ABC enterprises से प्रोडक्ट परचेज कर लेते हैं। और यहाँ पर हम कोई प्रोडक्ट का नाम दे देते हैं टैक्स फ्री आइटम।
और प्राइमरी में रख लेते हैं, पीस में रख लेते हैं, यस करेंगे। और इसके बाद में इसका एग्जम्प्ट में हम डालना ज़रूरी है और गुड्स करेंगे। और इसके बाद में हम क्वांटिटी डाल देते हैं इसकी 5 और 100 रुपीज़, 500 हो गया। और यहाँ पर हम एक लेज़र क्रिएट कर लेते हैं टैक्स फ्री परचेज, और अंडर में रखेंगे परचेज काउंट के, और इसको एप्लीकेबल आप करोगे, इसको हम करेंगे गुड्स। अगर हम इसको एप्लीकेबल करते हैं तो इसकी जो हमारी टैक्सेबिलिटी उसको भी हम एग्जाम्प्ट में करना पड़ेगा और गुड्स का रखेंगे। और एंटर प्रेस करते हुए इसको वाउचर को हम कर देंगे यहाँ पे सेव। और उसके बाद में हम F8 यानी कि सेल वाउचर एक एंट्री हम कर लेंगे। तो ये 4 नंबर वाउचर है हमारे पास, कैश की हम एक सेल कर लेते हैं, टैक्स फ्री प्रोडक्ट को हम सेल कर देते हैं 150 रुपये से। और अब हम यहाँ पे एक टैक्स फ्री सेल का लेज़र क्रिएट कर लेते हैं, अंडर में सेल काउंट रहेगा ये, और यहाँ पर इसको हम कर देंगे एग्जम्प्ट और गुड्स करेंगे और इसको इंटरप्रेस करते हुए एक्सेप्ट करेंगे। तो अब हम एक बार टोटल सेल को वेरीफाई कर लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाके Alt F1 detail करेंगे। तो आप देख रहे हो हमारे पास टोटल जो सेल है वो टैक्सेबल गुड्स की है 1915 रुपये की और टैक्स फ्री की 600 रुपये, यानी कि टोटल 2515 रुपये की सेल हो चुकी है। और वापस अब GST return पे हम चलते हैं, पीरियड को हम ओपन कर लेंगे। तो अभी आप देख रहे हो हमारे पास ये अलग अलग डिटेल हमें दिखा रहा है भी आपके टैक्सेबल सेल जो जिसके ऊपर 1% का टैक्स चार्ज होना है वो 1915 रुपये की है और एग्जेम्प्ट सेल है वो आपकी 600 रुपये की है, यानी कि टोटल 2515 रुपये की आपने इस 3 मंथ के दौरान सेल कर दी। तो अभी ये जो 2515 रुपये की अमाउंट है वो हमारी इस कॉलम में आ जाएगी। और उसके बाद में हमारा जो टैक्स की अमाउंट है वो हमारे टैक्सेबल सेल के ऊपर ही बनना है 19 रुपये और 15 पैसे। तो ये 9 रुपये 58 पैसे CGST का टैक्स और 9 रुपये 58 पैसे SGST tax का वैल्यू बन गया। तो ये हमारा इसके स्टेट के कॉलम के अंदर सेंट्रल टैक्स में और ये स्टेट के टैक्स के कॉलम में आ जाएगा। तो इस तरीके से ये बिल्कुल सिंपल तरीके से CMP08 की रिटर्न हम इजी तरीके से तैयार कर सकते हैं। केवल हमें सप्लाई ही डालनी होती है जो हमने टर्नओवर सेल करी है, इसमें परचेज का कोई इशू नहीं होता। अब बात आती है ये जो हमारे टैक्स की लायबिलिटी बन चुकी है 9 रुपये 58 पैसे और 9 रुपये 58 पैसे, इसको हम डिपॉजिट किस तरीके से कराएंगे। तो दोस्तों जैसे हम इसको डिपॉजिट करा देंगे, चालान हम इसका क्रिएट कर देंगे, तो उसकी एंट्री हम पेमेंट वाउचर में जाके हमेशा की तरह कर देंगे। वाउचर पे जाएंगे, पेमेंट वाउचर पे जाएंगे और CGST tax को सिलेक्ट करेंगे 9 रुपये 58 पैसे। इसी तरीके से SGST tax को सिलेक्ट करेंगे 9 रुपये 58 पैसे। और उसके बाद में जिस बैंक के थ्रू भी हमने ये डिपॉजिट करवाया है उस बैंक का लेज़र हम क्रिएट करेंगे और उसके बाद में बैंक को कर देंगे क्रेडिट।
और एंटर प्रेस करते हुए इसको एक्सेप्ट करेंगे। तो ये अब हमारा CGST tax और SGST tax है। ये जो इसका ग्रुप हमने सेलेक्ट किया था फर्स्ट वीडियो में, वो हमने किया था प्रॉफिट इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में, जो हमें देखने को मिलेगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो आप देख रहे हो ये हमने CGST tax और SGST tax को यहाँ पर डेबिट कर दिया। तो दोस्तों ये था एक Composition Dealer को हम tallyprime सॉफ्टवेयर से CMP08 की रिटर्न किस प्रकार से तैयार करते हैं। और दोस्तों जो हमारा पार्ट फोर्थ रहेगा उसमें हम सीखेंगे भी Composition Dealer की बुक्स ऑफ अकाउंट्स को हम फाइनलाइजेशन किस तरीके से करते हैं, यानी कि ट्रेडिंग अकाउंट किस तरीके से तैयार होता है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट किस तरीके से तैयार होता है और उसके बाद में बैलेंस शीट किस तरीके से तैयार होती है। तो ये सब कुछ भी आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रैक्टिकली सीखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, नॉलेजेबल लगी हो तो ज़रूर लाइक देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।